सुनाते हैं आपको सूरज और उसके सितारे की दास्तान यानि लाजवन्ती सल्तनत की दास्तान इसकी इप्तदा यूं होती है कि सन 1554 में सितारों ने एक बच्ची को जनम दिया इस शहजादी का नाम था बिंदिया एक सुभा उसे बहुत मुन्फरिद तुफ़ा मिला जिसे बाकर उसे खुशी भी हुई और बहुत हैरत भी ये थे नन्ने मुन्ने सोने के बहुत से सितारे सितारे ये कहां से आए और वो भी जमीन पर तो शहजादी ने इन सितारों को अपनी कनीजों की मदद से कपड़ों पर लगाना शुरू कर दिया सितारे जैसे ही कम पड़े उसने अपने मद्दा को मजीद सितारे भेजने की दरखास्त भी कर डाली कुछ दिनों बाद जब शाह बहराम नामी शहजादा शहर में दाखिल हुआ तो शहजादी को पहली नजर में ही अंदाजा हो गया कि तुफ़ा भेजने वाला शख्स यही है उसे ये भी वाज़ हो चुका था कि शहजादे को सूरज की शवकत हासिल है सो दोनों के एहसासाद में एक चमक थी यहीं से लाज़वन्ती एहद की अब्तदा हुई इनके दरमियान शादी देबाई सब शहजादे और शहजादियां इसमें शामिल हुए इस महफिल को रौनक बखशने के लिए चान ने अपनी बेटी को बेजा ताके वो खुशी के गीत गाए और इनकी शादी को मुबारिक बनाए इस तक्रीब की गवाही सूरज, चान्द और सितारों ने भी